साथियों, इन पूरे मामले में अगर आप देखें कि चाइना जो है वो किसका समर्थन कर रहा है, सीधी सी बात है चाइना अमेरिका का समर्थन कर नहीं सकता क्योंकि दोनों जो है वो बड़ी अर्थव्यवस्था वाले देश हैं। जीडीपी अमेरिका की सबसे ज्यादा है, दूसरे नंबर पर जो है वो चाइना आता है। तो चाइना हमेशा इस बात की कोशिश करेगा कि वो दोनों प्रतिद्वंदी हैं और उस स्थिति में चाइना अमेरिका का कभी भी समर्थन नहीं करेगा। तो चाइना का समर्थन सीधे तौर पर अगर देखें तो वो रसिया की तरफ जो है वो होता है। उसका कारण भी है, एक पहला कारण यह है कि वो चाहेगा कि रूस के साथ उसके रिश्ते जो है वो ज्यादा बेहतर हो। अगर आज रसिया को चाइना समर्थन करता है और रूस के साथ उसके रिलेशन बेहतर होते हैं तो वो इस बात की भी कोशिश करेगा कि आने वाले समय में वो रूस के माध्यम से भारत को जो डिफेंस सप्लाई होती है, डिफेंस इक्विपमेंट की जो सप्लाई की जाती है, उस पर रोक लगवा सके, क्योंकि डिफेंस पार्टनर है रसिया भारत का। रसिया ने उस समय भी कोशिश की थी जब भारत को रूस एस फोर हंड्रेड दे रहा था, चाइना ने पूरी कोशिश की थी कि भारत को S four hundred missile technology जो है वो डिफेंस सिस्टम ना मिले। चाइना हमेशा कोशिश करता है कि रसिया से भारत को जो डिफेंस इक्विपमेंट की सप्लाई होती है उसको कम किया जा सके। तो आज अगर चाइना रसिया का समर्थन करता है तो वो उसका ये जताने की कोशिश करेगा कि इस मामले में हमने आपका समर्थन किया था तो इस स्थिति में आप भारत की डिफेंस सप्लाई रोक दें। दूसरा, अगर आज चाइना, अगर आज चाइना इस क्रीमी Ukraine वाले विवाद को गलत बताए, यानी अमेरिका रूस जो भी कर रहा है कि Ukraine पर हमला करके अगर इसे कब्जे में लेना चाहता है और अगर इसका विरोध चाइना कर दे, चाइना इसको गलत साबित कर दे, तो उस स्थिति में वियतनाम का क्या होगा कि चाइना भी वियतनाम में यही कर रहा है, वियतनाम जो उसका एक उपनिवेश है उसको अपने कब्जे में लेना चाहता है, तो फिर पूरी दुनिया चाइना का समर्थन नहीं करेगी। यानी चाइना तो ये एक तरीके से रसिया को वो समर्थन ही करेगा इस मामले में, क्योंकि वो वियतनाम के साथ भी ऐसा ही कर रहा है जैसा रसिया Ukraine के साथ कर रहा है। तो चाइना का तो सीधा-सीधा एक स्टैंड क्लियर है कि वो इस पूरे मामले में जो है वो रसिया का समर्थन करने वाला है, वो यूरोपियन यूनियन और अमेरिकी देशों का इस मामले में समर्थन, नाटो का समर्थन नहीं करेगा।